Hello dear viewers, welcome to Swaad Saga India. आज हम बनाएंगे crab soup. Crab soup बनाने के लिए हमें लगेंगे दो क्रैब और साथ ही साथ में सूखे मसाले लगेंगे। उसमें लगेगी sounff, dhaniya, jeera और black pepper और साथ ही साथ में एक बड़ा प्याज लगेगा। ये सिंचन पेपर है या trifala भी कहते हैं। और dalchini, tez patta, methi dana, अदरक लहसुन और हमें लगेगा ये tamarind water. पहले मैं इन सारी चीज़ों को dry roast करके ले लूँगी इस तरीके से। तो ये सूखे मसाले में जो फ्लेवर है ये dry roast करने से रिलीज़ होता है और ज़्यादा ये फ्लेवरफुल बनते हैं। ये अच्छे से dry roast होने के बाद आपको जो है इसका एक powder फॉर्म बनाना है। तो मिक्सी में आप इसे पीस लीजिएगा, दरदरा भी पीस सकते हैं। बाद में हम ये सारी जो ग्रेवी बनाएंगे सूप फॉर्म में वो हम छान के ले लेंगे। तो देखिए ये अच्छे तरीके से भुन गया है और अब इसको मैं dry roast कर लूँगी। तो ये सूप जो है बहुत हेल्दी होता है, इसमें कैल्शियम बहुत ज़्यादा होता है और इससे प्लेटलेट भी बढ़ते हैं। तो काफ़ी हेल्दी सूप है। तो विंटर में ये सूप पीना बहुत लोग पसंद करते हैं। तो देखिए इस तरीके से ये दरदरा मैंने पीस लिया है सूखे ड्राई मसाले। तो अब हम आगे चलते हैं। ये नारियल का दूध है, ये thin extract of coconut milk है। तो मैंने एक बड़े से पैन में दो टेबलस्पून ऑयल डाल दिया है। साथ ही साथ में tez patta, methi dana, dalchini और सिंचुन पेपर डाल दिया है। साथ ही साथ में एक बड़ा प्याज, अदरक लहसुन भी इसमें ऐड कर दिया है। अभी इसको अच्छे से आपको सोते कर लेना है और हल्दी, नमक और वन टेबलस्पून आपको red chilli powder डालना है और एक स्टिक जो है curry leaves का आपको डालना है। जितना ज़्यादा curry leaves डालोगे अच्छा है, ये ज़्यादा फ्लेवरफुल बनेगा। साथ ही साथ में दो तीन green chilli भी आप ऐड कर दीजिए, हरा dhaniya और जो हमने powder बनाया था वो भी ऐड कर दीजिए। ये tamarind water है, इसी स्टेज पे आप tamarind water ऐड कर दीजिए। मसाला जले ना, इसके लिए आप हाफ कप जो है पानी डाल सकते हो। उसके बाद में जो आपने thin extract of coconut milk बनाया था वो ऐड कर दीजिए। और इस स्टेज पे आप दो crabs जो हमने अच्छे से साफ धुल के लिए हैं वो हम इसमें ऐड कर देंगे। क्रैब कैसे साफ़ करते हैं इसकी recipe मैंने मेरे चैनल पे अपलोड कर दी है, आप जाके वहाँ पे देख सकते हो। देखिए दस मिनट तक आपको इसको पकाना है और हमारा crab soup बहुत जल्दी झटपट रेडी हो जाता है। और इस तरीके से आपको इसे छान के लेना है। तो देखिए ये सारे जो हमने मसाले डाले थे उसका सारा फ्लेवर जो है सूप में आ गया है और जो क्रैब डाले थे उसके विटामिन भी हमारे सूप में आ चुके हैं। तो इसी तरह अब मैं इसको डिश आउट कर दूंगी। ये देखिए कितना अच्छा सूप है और ये बहुत हेल्दी सूप है। तो जो क्रैब थे अब हम इसके क्रैब डाल देंगे। आप सूप भी खाइए, साथ साथ में क्रैब में जो मीट है उसको भी एंजॉय कीजिए। ये recipe आपको अच्छी लगी तो इसके लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.